हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत क्विक रेसिपी pasta की बनाने लगी हूँ मिक्स वेजिटेबल के साथ। I am sure पहले भी बनाई हुई है, लेकिन कई नए फ्रेंड हैं साथ में तो वो भी देख सकते हैं। यहाँ मैंने pasta बॉईल कर लिया है और उसका पानी सारा ड्रेन कर दिया है। pasta बॉईल करते समय उसमें थोड़ा oil डाल लें तो वो स्टिक नहीं करेगा। और अभी यहाँ पे मैंने मिक्स वेजिटेबल के लिए थोड़ा सा oil, एक बड़ा चम्मच अदरक क्रश किया हुआ और उसमें नमक, मिर्च, हल्दी वो डाल के ये मिक्स वेजिटेबल कोई भी हो आपके पास वो डाल लें और उसको मसाले में अच्छे से भून लें। टमाटर भी डाल लें उसमें और अच्छे से भून लें। और ये फ्रोज़न वेजिटेबल हमारी होती है, बहुत जल्दी गल जाती है। और हल्का सा नहीं तो पानी डाल के पाँच मिनट के लिए रख दें और ये गल जाती है। जब गल जाए तो इसमें आप उबला हुआ pasta डाल दें और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। और जब ये मिक्स हो जाएं तो इसमें आप अपनी चॉइस की जो भी सॉस डालना चाहें, कि आपने Tomato ketchup वाली वो सॉस डालनी है या आपने चिली सॉस डालनी है, आ, आपने थोड़ी सी उसमें सोया सॉस डालनी है और आधा चम्मच विनेगर अगर डालना चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। आपकी अपनी चॉइस है कौन-कौन सी सॉसेस आप डालना चाहते हैं। मैं इसमें मोस्टली Tomato ketchup और जो चिली सॉस आती है स्वीट एंड सावर वाली चिली सॉस, मैं ज़्यादा वो ही डालती हूँ। तो जब जितनी चाहिए हो सॉस, कई लोग बहुत ज़्यादा सॉस पसंद करते हैं, कई बिल्कुल हल्की वाली पसंद करते हैं। तो मैंने यहाँ पे इतनी थोड़ी सी ये स्वीट एंड चिली सॉस जो होती है वो डाली है और उनको सबको मिक्स कर दिया है। एक बहुत तीखी वाली सॉस आती है, उसका नाम होता है टबैस्को सॉस। वो पूरे वर्ल्ड में इसी नाम से मशहूर है। पतली सी छोटी सी बॉटल होती है और इतनी तेज़ उसकी मिर्ची होती है उसके अंदर कि आप दो चार बूंद ही उसमें डालो तो बहुत तीखी मिर्ची हो जाती है। तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब ये तो मसाला चिली सॉस है, ये भी ऐड कर दी है हमने थोड़ी। ये नॉर्मली लोग पकौड़ों के साथ और समोसे वगैरह हैं उनके साथ खाते हैं। तो बहुत अच्छी बनती है ये सब सॉसेस वगैरह ऐड करके और बहुत जल्दी pasta बन जाता है और सब इसको लाइक करते हैं। और इसके ऊपर कोई धनिया और वो चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट ऐसे ही इसको बनाया और इसको बोल्स में आप सर्व कर दो और बच्चे इसको बहुत खुश होके खाते हैं। हमारे घर में ये बहुत बनता है, तो मैंने सोचा चलो आज एक छोटी सी रेसिपी आपको फिर से रिमाइंड करवा देती हूँ कि जब घर में कोई और चीज़ ना हो पकाने के लिए तो pasta तो हर वक्त सभी लोग लाइक करते हैं। तो आप भी बनाइए और बच्चों को भी खिलाइए और ख़ुद भी खाइए और लाइक करना मत भूलिए। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, आपको अच्छा लगा है तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, फ्रेंड बन सकते हैं। लेकिन प्लीज़ वीडियो खोलते साथ कमेंट मत करिएगा। आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।